हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं brand new Bajaj Pulsar NS 200 के बारे में। जी दोस्तों, इस वीडियो में NS 200 के बारे में कंप्लीट बात करने वाले हैं। क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो I hope दोस्तों ये जो वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लस काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। 2024 NS के बारे में जाना है तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके ना आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं NS 200 के प्राइस के बारे में। आपको बता दूं NS 200 ex showroom price आती है वन लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड, एक लाख उनचास हज़ार रुपये के आसपास की ये बाइक आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर लिए दोस्तों इसके On Road Price के बारे में, तो आपको मैं क्लियर कर दूं हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ और इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे यहाँ दोस्तों रायपुर छत्तीसगढ़ में On Road Price लगभग one lakh eighty five thousand, एक लाख पचासी हज़ार रुपये के आसपास की जो है On Road Price देखने को मिलती है। अब आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आज के इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के बारे में। दोस्तों NS 200 में कुछ अच्छे अपडेट किए गए हैं कंपनी की तरफ से, जो कि लास्ट टाइम किए थे, आपको मैंने बताया था। इसमें अब आपको USD फोक सस्पेंशन मिलता है। इसमें कंपनी ने स्पीडोमीटर में गियर इंडिकेटर अपडेट किया है, प्लस अब आपको बाइक में डुअल चैनल ABS भी मिलता है। रिव्यू में आते हैं। जैसे मैं की ऑन करूंगा सबसे पहले इसकी छोटी छोटी जो पायलट लैंप है वो ऑन होती है। मेन लाइट में आज भी आपको इसमें हेलोजन लाइट मिलता है और टर्न सिग्नल लैंप जो है वो आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिल जाता है। तो एक माइनस पॉइंट मुझे लगता है कि एलईडी टर्न सिग्नल लैंप भी होनी चाहिए और एलईडी लाइट भी होनी चाहिए। ये एक मेजर अपडेट करने की जरूरत है। बाकी फ्रंट में दोस्तों आपको बाइक में यूएसडी फोक सस्पेंशन है जो कि 31 mm के सस्पेंशन आपको मिलेंगे। टायर साइज में फ्रंट में आपको 180 180 की जो टायर साइज है वो आपको बाइक में फ्रंट में मिलती है। ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में बाइक में आपको finally dual channel anti lock braking system मिलता है। एबीएस है जो कि dual channel ABS finally company ने अब डाल दिया है। और जो प्लेट साइज है वो आपको फ्रंट में 300 mm, 300 mm की जो प्लेट है वो आपको देखने को मिलती है। और आपको बता दूं ये सेम वही प्लेट है जो कि KTM की ड्यूक 200 में भी आती है। ये वाली प्लेट की ब्रेकिंग अच्छी निकल कर आती है। हालांकि फोर पिस्टन कैलिपर हो तो ज़्यादा अच्छा है, बट इस मतलब स्टोन पिस्टन उससे पता नहीं आ रही कौन सा कैलिपर है, उसमें उतना खास ब्रेकिंग नहीं मिलेगा। बात करें इंजन के बारे में दोस्तों, इंजन टाइप में आपको बता दूं NS 200 में आप लोगों को one double nine point five C C का liquid cool triple spark plug four valve F I D T S I engine जो है आपको इसमें देखने को मिल जाता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों, ये मैक्सिमम पावर में 24.5 का पी एस पावर जनरेट करती है एंड 18.7 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। मतलब पावर एंड टॉर्क जो आपको इसमें काफ़ी तगड़ा देखने को मिल रहा है। कूलिंग सिस्टम में इसमें आपको लिक्विड कूल इंजन मिल रहा है। फ्यूल सिस्टम में बाइक में एफ आई आता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं।
वन नंबर ऑफ सिलेंडर के साथ में कंपनी ने इसे डिज़ाइन किया और उसका जो रेडिएटर साइज़ है वो काफ़ी अच्छा है। अब बोर साइज 72 mm की है, स्ट्रोक साइज 49 mm की मिलेगी। Number of four speed gear box आपको बाइक में मिलते हैं, सॉरी सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलते हैं, फोर वॉल्वो के साथ में आती है। क्लच में आपको इसमें नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट क्लच मिलता है। एक मुझे माइनस पॉइंट लगता है इसमें, कंपनी को दोस्तों यहाँ पे स्लीपर क्लच इस बाइक में देना चाहिए था भाई, ये काफ़ी बड़ा माइनस पॉइंट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बाकी नो डाउट जो इंजन है वो तो आपको इसमें काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलता है और इंजन की जो क्वालिटी है वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। चलिए बात कर लेते हैं इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों ये बाइक मिनिमम आपको लगभग थर्टी फाइव टू फोर्टी, जी पैंतीस से चालीस के आसपास का माइलेज इजीली ऑफर कर देगी। जीरो हंड्रेड में इसको लगभग दस सेकेंड के आसपास के लगते हैं और टॉप स्पीड 140 के आसपास मिलेगी। रियर में 130 70 के टायर साइज आते हैं। रियर में 230 mm की डिस्क प्लेट आपको मिलती है। प्लस रियर में आपको बता दूं यहाँ पे अंडर बेली एग्जॉस्ट मिलता है, प्लस नाइट्रो मोनोसॉक जो सस्पेंशन है वो आपको एनएस में देखने को मिल जाता है। हालांकि इसकी जो बेस क्वालिटी है साउंड की, मतलब इसकी एग्जॉस्ट की, वो आपको इसमें अच्छी मिलेगी। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी टेल लाइट के बारे में। तो टेल लाइट आपको यहाँ पे जो एलईडी है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। टेल लाइट का लुक एंड जो डिज़ाइन है वो भी आपको यहाँ पे काफ़ी सुपर मिल जाता है। टेल लाइट भी आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिल जाती है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर की तरफ। सबसे पहले आप की देख लीजिए, कुछ इस टाइप का की आपको बाइक में मिलता है। स्पीडोमीटर में दोस्तों इस बाइक में आपको analogue with digital meter N S दो सौ में देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफ़ी फीचर देखने को मिलते हैं, जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, गियर इंडिकेटर है, सर्विस रिमाइंडर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है। लास्ट टाइम कंपनी ने gear indicator, average fuel economic indicator और डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर ये ऐड किया था, जो पहले नहीं आता था, वो भी कंपनी ने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। प्लस दोस्तों आपको बता दूं स्विचेस में नंबर ऑफ दो स्विचेस मिलते हैं जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। फीचर वाइज एन एस एक काफ़ी अच्छी बाइक निकल कर आती है और यहाँ पे आपको low battery indicator, low oil indicator मिलता है। स्विचेस में पास से low beam, high beam, turn signal light on, engine kill self first ये आपको बाइक में मिलता है। बात करें डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, ओवरऑल लेंथ है two zero one seven M M की, ओवरऑल विड्थ है एट जीरो फोर एम एम की, ओवरऑल हाइट है one zero seven five M M की, ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ अड़सठ एम एम का, सीट हाइट है आठ सौ पाँच एम एम का, कर्व व्हील बेस है सोलह सौ तिरसठ एम एम का, कर्व वेट है वन फिफ्टी एट के जी का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको बारह लीटर के आसपास की देखने को मिल जाती है। सो ये था दोस्तों brand new Bajaj Pulsar N S दो सौ का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको एन एस दो सौ कैसी लगती है। मुझे तो भाई ये बाइक पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है और इंडियन मार्केट में है भी ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर, तो लोग इसे पसंद करेंगे ही करेंगे। आपको कैसे लगती है आप बताइएगा। सो उम्मीद करता हूँ एक छोटे से इंटरेस्टिंग और अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।